Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community में और हम डील कर रहे हैं current affairs on a weekly basis. आज हम डील करने वाले हैं अगस्त महीने के दूसरे हफ्ते में जो हमारे लिए महत्वपूर्ण समसामयिकी होगी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की, यानी कि नेशनल और इंटरनेशनल। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे हमारे लिए इस हफ्ते क्या महत्वपूर्ण रही है। इस हफ्ते मतलब ये आप लोगों के लिए अगस्त वीक टू, अगस्त वीक टू के current affairs जरूर हैं, पर ये कब से कब तक होंगे? फिफ्थ ऑफ अगस्त से लेकर के इलेवेंथ ऑफ अगस्त तक में हमारे लिए जो भी चीजें महत्वपूर्ण हैं उनको हम यहाँ पर डील करेंगे। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा आपका इंपॉर्टेंट this week, यानी कि इस हफ्ते हमारे लिए क्या-क्या चीजें महत्वपूर्ण होंगी उसको हम देखेंगे। जैसे कि पहला हमारे लिए है adjournment sine die and impeachment motion against vice president of India. यानी कि आप सभी को पता है कि जो हमारे आ, राज्यसभा के चेयरमैन हैं, जो हमारे उपराष्ट्रपति हैं देश के, उनके बीच में और राज्यसभा के सदस्यों के बीच में एक वर्बल स्पैट हुई है, जिसके बाद में लगभग 87 जो राज्यसभा के मेंबर्स हैं उन्होंने ये निर्णय लिया है, अपोजिशन पार्टी के इंडिया ब्लॉक के, उन्होंने ये निर्णय लिया है कि हम राज्यसभा के चेयरमैन के अगेंस्ट में क्या लेकर के आएंगे, इंपीचमेंट मोशन लेकर के आएंगे। ऐसा हमारे देश में पहली बार हमें देखने को मिलेगा। हालांकि अभी तक ये आया नहीं है, लेकिन ऐसा प्लान कर रहे हैं कौन, इंडी ब्लॉक वाले, है ना। तो उसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखेंगे। दूसरा हम देखेंगे राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार, जो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। तीसरा हम देखेंगे बीमस्टेक का सब, बिजनेस समिट 2024 का। इसके बाद हम हमारे दूसरे टॉपिक में चलेंगे, जिसमें हम देखेंगे कोई ऐसे चर्चित व्यक्ति हमारे पास में है क्या जो हमारे लिए एग्जाम उपयोगी हो सकते हैं। जैसे कि पहले हैं आपके कौन, श्रेयस रॉयल। और उसी प्रकार हम फिर अपने अगले टॉपिक में चलेंगे, जहां पर यह देखा जाएगा कि कौन से स्थल हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहेंगे, हमारे एग्जाम उपयोगी रहेंगे। फिर हम अपने अलग अगले टॉपिक पे चलेंगे और ये हो जाएगा आपका क्या, important days, honours, reports and awards, महत्वपूर्ण दिवस, सम्मान, रिपोर्ट और पुरस्कार। केवल एक हमारे लिए महत्वपूर्ण है और ये है क्या, नेशनल हैंडलूम्स डे। फिर कोई भी खास हमारे पास में स्पोर्ट्स की समसामयिकी इस हफ्ते के लिए महत्वपूर्ण नहीं है और ना ही कोई हमारे पास में ऐसे विविध तथ्य महत्वपूर्ण है जो हमारे एग्जाम के लिए उपयोगी हो सके। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक रहता है इस हफ्ते की महत्वपूर्ण चीजों को जिसमें हम डील करते हैं, उसमें सबसे पहला है adjournment sine die of parliament and impeachment motion against vice president of India. संसद का अनिश्चित काल के लिए स्थगन और भारत के उपराष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग का प्रस्ताव।
क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास में, हम देखते हैं। 22 जुलाई से शुरू हुआ सांसद का, संसद का मॉनसून सत्र 12 अगस्त को समाप्त होना था, लेकिन इसे अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया। कब? 11 अगस्त को। एक दिन पहले ही इसे क्या कर दिया गया? अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया, यानी कि एडजॉर्नमेंट साइन डाइन कर दिया गया। ये क्या चीज है, इसको अभी हम थोड़ी देर में समझते हैं, है ना। तो ये क्या है, मॉनसून सत्र था जिसमें हमारे भारत का बजट भी पेश हुआ, है ना। तो एक हिसाब से हम ये समझ सकते हैं कि हमारा बजट सत्र और मॉनसून सत्र दोनों एक साथ ही हुआ, क्योंकि चुनाव के पहले हमारे पास में इंटरिम बजट हमारी सरकार ने लेकर के आया था। अभी जो गवर्नमेंट ने आपका बजट लेकर के आया है वो कौन सा है, ये फुल फ्लेज्ड बजट है, है ना। तो अभी हमारा कौन सा सेशन चल रहा था, मॉनसून का सेशन चल रहा था। अब ये सेशन क्या है, एक पार्लियामेंट का या संसद का जो सद, आ, सेशन होता है वो एक ऐसा समय होता है जिस समय पर जो संसद के सदन होते हैं ये डेली ही मिलते हैं और अपना कुछ ना कुछ जो देश हित के कार्य होते हैं, लेजिस्लेटिव वर्क्स होते हैं, विधायकी के कार्य होते हैं, है ना, इन सभी को डेली ही मिलते हैं एक निश्चित समय अवधि तक रोजाना। जब हमारे संसद के सदन के जो संसद हैं वो मिलते हैं, माफ कीजिएगा, संसद के जो सदन हैं वो मिलते हैं रोजाना और विधायकी प्लस कार्यपालिका का कार्य करते हैं, तो उसे हम एक सत्र बोलते हैं, है ना। जनरली ऐसा देखा गया है, हमारा जो ट्रेडिशन रहा है भारत में, ये तीन सत्र हमारे होते हैं, तीन सेशंस होते हैं हमारे साल में। एक होता है बजट सेशन जिसमें बजट प्रस्तुत किया जाता है, दूसरा होता है मॉनसून सेशन और तीसरा होता है विंटर सेशन, है ना। तो ये तीन सेशंस होते हैं जिसमें लगभग 20-22 दिन से लेकर के एक महीने तक लगभग लगभग आपका जो संसद के सदन होते हैं वो रोजाना मिलते हैं और क्या करते हैं, अपना जो डे टू डे वर्क होता है, ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस होता है, उसको स्मूथली कंडक्ट करते हैं, है ना। तो अभी का जो हुआ ये कौन सा था, मॉनसून का सत्र था और इस बार इसी में ही क्या किया गया है, बजट को प्रस्तुत किया गया है। अब यहाँ पर जो राज्यसभा में एक मीटिंग हो रही थी कंटिन्यूअसली, राज्यसभा के चेयरमैन और यहाँ का जो आपके मेंबर्स हैं, member of parliaments of Rajya Sabha, उनके बीच में थोड़ा सा वर्बल स्पैट हमको देखने मिलता है, यानी कि कहीं ना कहीं आपका विवाद देखने को मिलता है चेयरमैन और सदस्यों के बीच में। इसके कारण जो 12 अगस्त को आपका क्या होता है, सेशन को स्थगित करना था, है ना, उसको क्या कर दिया गया है, अनिश्चित काल तक स्थगन। हालांकि देखिए ये जो एडजॉर्नमेंट साइन डाइन होता है, कोई भी सेशन हो, चाहे बजट का सेशन हो, चाहे मॉनसून का सेशन हो, चाहे विंटर का सेशन हो, इसको बुलाने का काम कौन करता है, जिसको हम समन बोलते हैं, समनिंग बोलते हैं, ये करते हैं प्रेसिडेंट। और ये समन क्या होता है, समनिंग द हाउस होता है, संसद के सदस्यों को संसद में मिल करके कार्य करने के लिए एक हिसाब से न्योता दिया जाता है, जिसको बोला जाता है समनिंग द हाउस. प्रेसिडेंट क्या करेंगे, किसी भी सत्र को बुलाएंगे, चाहे वो बजट सत्र हो, मॉनसून सत्र हो या फिर शीतकालीन आपका सत्र हो। जैसे ही ये सत्र एक निश्चित दिन के बाद में समाप्त हो जाता है, जैसे यहाँ पर 22 जुलाई से लेकर के 12 अगस्त तक में इसमें आपका क्या होना था, चलना था ये सत्र। 12 अगस्त को यहाँ पर क्या किया जाता, जो भी पीठासीन अधिकारी होते है ना, जैसे राज्यसभा के कौन चेयरमैन और जो लोकसभा के कौन स्पीकर, ये क्या करेंगे आपका, ये घोषित कर देंगे एडजॉर्नमेंट साइन डाइन, मतलब अनिश्चितकालीन के लिए क्या कर दिया जाएगा, स्थगित कर दिया जाएगा सदन की बैठक को। और जैसे ही ये 12 अगस्त के बाद में 2-3 दिन के बाद में फिर से प्रेसिडेंट क्या करते, इसके घोषणा कर देते कि इसे प्रोरोग कर दिया गया है। क्या है आगे समझते हैं। प्रोरोग मतलब इस पर्टिकुलर सेशन को समाप्त कर दिया गया है। ये घोषणा करेंगे कौन, फिर से राष्ट्रपति, है ना। Adjournment sine die means dismissing a sitting of parliament for an unspecified period, है ना। ये जो साइन डाइन है इसका मतलब क्या होता है, अनस्पेसिफाइड पीरियड तक के लिए क्या किया गया है, एडजॉर्न किया गया है, मतलब क्या किया गया है, स्थगन किया गया है अनिश्चित काल के लिए। सबसे पहले हम समझते हैं एडजॉर्नमेंट क्या है या फिर स्थगन क्या है। स्थगन किसी बैठक में काम को एक निश्चित समय के लिए रोक देता है जो घंटों, दिनों या हफ्तों तक हो सकता है। इस मामले में पुनः बैठक का समय निर्दिष्ट किया जाता है। ठीक है, स्थगन केवल बैठक को समाप्त करता है, सदन के सत्र को नहीं। स्थगन की शक्ति सदन के पीठासीन अधिकारी के पास होती है। यानी कि अगर हम एक सेशन चल रहा है, मानते हैं मॉनसून का सेशन चल रहा है, इसमें डेली हमारे राज्यसभा की क्या हो रही है, मीटिंग्स हो रही हैं।
अब अगर आज हमारी जो मीटिंग हो रही है या फिर बैठक हो रही है, इसको समाप्त करके हमें तीन दिन बाद फिर से क्या करना है, बैठक को आमंत्रित करना है। उस समय में हम उपयोग करते हैं किसका, हम नहीं, जो पीठासीन अधिकारी होंगे वो उपयोग करेंगे किसका, एडजॉर्नमेंट का या फिर स्थगन का। ये बोलेंगे कि आज हमारी मीटिंग को हम स्थगित करते हैं और ये रीअसेंबल होगी हमारी मीटिंग कब, तीन दिन बाद एक्स वाई जेड डे को। तो यहाँ पर एडजॉर्नमेंट क्या है, विथ स्पेसिफिक टाइम डेट। तो इसमें जो पीठासीन अधिकारी होते हैं वो कुछ घंटों के लिए, कुछ दिनों के लिए या फिर हफ्तों तक के लिए क्या कर सकते हैं, एक सदन की बैठक को स्थगित कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात क्या है यहाँ पर, ये केवल टर्मिनेट क्या करता है, एक बैठक को ही टर्मिनेट करता है और ये किसी सत्र को टर्मिनेट नहीं करेगा। यानी कि एक सत्र क्या हो गया जिसमें एक निश्चित समय अवधि के लिए डेली क्या मिल रहे हैं, हमारे संसद के जो सदन है वो बैठक कर रहे हैं, तो वो पूरा का पूरा जो कालखंड होगा उसको हम बोलेंगे सत्र। लेकिन हर रोज जिस दिन वहां पर हम बैठ करके क्या कर रहे हैं, संसदीय कार्य कर रहे हैं, उस दिन को हम बैठ बोलेंगे क्या, ये हमारी बैठक है। तो जो एडजॉर्नमेंट है या फिर स्थगन है, ये केवल हमारे उस दिन की बैठक को स्थगित करके किसी और दिन में क्या कर देती है, पोस्टपोन कर देती है, लेकिन ये सत्र को डिसमिस नहीं कर सकती या फिर सत्र को समाप्त नहीं कर सकती। ये यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाता है। दूसरा हमारे पास में आ जाता है यही एडजॉर्नमेंट विथ साइन डाइन। अब मतलब क्या है, स्थगन में केवल जो एडजॉर्नमेंट है उसमें हमने क्या देखा था, आज की बैठक को समाप्त करके हम किसी निश्चित दिन को क्या करते हैं, फिर से उस बैठक को सम्मिलित करते हैं। लेकिन जो एडजॉर्नमेंट साइन डाइन होती है इसको क्या बोलते हैं हम, अनिश्चित काल के लिए स्थगन। मतलब आज हमने हमारी बैठक को स्थगित तो कर दिया है, लेकिन फिर से रीअसेंबली कब होगी हमारी, ये हमारा निश्चित नहीं है। तब की स्थिति में हम करते हैं क्या, adjournment sine die. In other words, when the house is suspended without naming a day for its reassembly, it is known as adjournment sine die. The power of adjournment sine die lies with the presiding officer of the house. तो स्थगन करना भी और अनिश्चित काल के लिए स्थगन करना, ये दोनों ही शक्तियां किसकी हैं, पीठासीन अधिकारी की हैं, यानी कि लोकसभा के स्पीकर और क्या राज्यसभा के चेयरमैन, है ना, इन दोनों का पावर है। इसके बाद में तीसरी चीज जो होती है ये होता है सत्रावसान, सत्रावसान या फिर प्रोरोगेशन। अब ये महत्वपूर्ण है, है ना। प्रोरोगेशन या फिर सत्रावसान क्या होता है?
जैसा कि आपको नाम से ही क्लियर हो रहा होगा, ये हमारे जो सत्र होते हैं, मानसून सत्र, बजट सत्र या फिर शीतकालीन सत्र, उनको स्थगित करने से है या फिर उनको क्या करने से है, उसको सस्पेंड करने से संबंधित है। Prorogation means the termination of a session of the house by the order made by president under article 85 clause 2 sub clause A of the constitution. Prorogation terminates both the sitting and the session of the house. मतलब क्या है, जो समय अवधि, जो कालखंड जिसमें एक सत्र चल रहा होता है, डेली के डेली सदन के संसद के सदन मिल रहे होते हैं अपने संसदीय कार्यों के लिए, उस पूरे कालखंड को समाप्त करने का जो आपका टर्म होता है उसको हम बोलते हैं क्या, प्रोरोगेशन। ये जो आज मान लेते हैं आज हमारा 12 अगस्त होता है, जिस दिन हमारा निर्धारित हमने किया होता क्या, मानसून का सत्र हमारा 12 अगस्त तक चलेगा। तो 12 अगस्त के दिन में जो पीठासीन अधिकारी होंगे वो जब ये निर्णय देंगे कि चलिए भाई हमारा सत्र यहाँ पर समाप्त होता है, तो उस समय पर वो क्या करेंगे, वो बोलेंगे कि हम सदन को एडजॉर्नमेंट साइन डाइन करते हैं, यानी कि अनिश्चित काल तक हम सदन को क्या कर देते हैं, स्थगित कर देते हैं। और उसके 3 दिन बाद अनुच्छेद, लगभग 3 से 4 दिन के बाद अनुच्छेद 85 क्लॉज 2 सब क्लॉज ए के थ्रू जो प्रेसिडेंट होंगे वो क्या करेंगे, वो इस सद, इस संसद के जो सत्र रहेगा उसको प्रोरोग घोषित कर देंगे या फिर उसका सत्रावसान घोषित कर देंगे, यानी कि अब वो सत्र समाप्त हो गया। तो याद रखिएगा जो आपका एडजॉर्नमेंट है या फिर स्थगन है वो एक निश्चित अवधि तक हमारे जो बैठक होती है उसको टर्मिनेट करने के लिए होता है। और ये पावर किसके पास में होती है, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है, पीठासीन अधिकारी होता है उसके पास में। एडजॉर्नमेंट साइन डाइन जो होता है ये होता है आपका क्या, बिना किसी निश्चित समय के संसद के सत्र को या फिर बैठक को क्या करना, स्थगित कर देना, यानी कि हम ये नहीं बता पा रहे हैं कि अगला हम कब वापस रीअसेंबली करेंगे, है ना। तो वहां पर क्या होता है, एडजॉर्नमेंट साइन डाइन या फिर अनिश्चितकालीन के लिए क्या आपका स्थगन। तीसरा होता है प्रोरोगेशन, और ये प्रोरोगेशन किसके हाथ का पावर है, ये राष्ट्रपति के हाथ का पावर है। लेकिन बाकी दोनों जो है ये किसके हाथ के पावर थे, वो पीठासीन अधिकारी के हाथ का पावर है। कौन से अनुच्छेद से होता है ये भी आप ध्यान रखेंगे, 85 के क्लॉज 2 सब क्लॉज 1 के माध्यम से होता है। Usually within a few days after the house is adjourned sine die by presiding officer, the president issues a notification for the prorogation of session. However, the president can also prorogue the house while in session. Very important.
देखिए क्या बोल रहा है, आमतौर पर जो पीठासीन अधिकारी होते हैं, पीठासीन अधिकारियों के द्वारा सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित किए जाने के कुछ दिनों के भीतर राष्ट्रपति सत्रावसान की अधिसूचना जारी करता है। हालांकि राष्ट्रपति सत्र के दौरान भी सत्रावसान कर सकता है। यानी कि हमने देखा है अभी क्या हमारा इस बार का जो मानसून सेशन था ये कब से कब तक था आपका, 22 जुलाई से लेकर के 12 अगस्त तक ये चलना था। लेकिन अगर राष्ट्रपति को ऐसा फील हो जाता कि अब यहाँ को क्या ये जो सत्र है इसमें काम सही से नहीं हो पा रहे हैं, या कुछ भी कारण से अगर राष्ट्रपति को ऐसा लगता कि अब हमें क्या करना है, इस सत्र को यहीं पे समाप्त कर देना है, तो वो 1 2 3 4 किसी भी अगस्त को क्या कर सकते थे, सत्रावसान का अपना पावर यूज करके उस सत्र को खत्म कर सकते थे। और ये पावर प्रेसिडेंट के पास कौन से आर्टिकल से है, आर्टिकल 85 क्लॉज 2 सब क्लॉज ए। और फाइनली जो आपका अंतिम होता है, देखिए कोई भी जो बैठक होती है, है ना, हम पार्लियामेंट की बैठक को चार तरीके से क्या कर सकते हैं, समाप्त कर सकते हैं, जिसमें से तीन हमने देख लिया। एक है क्या हमारे पास में एडजॉर्नमेंट साइन डाइन, यानी कि अनिश्चित काल तक स्थगन। दूसरा है एडजॉर्नमेंट या फिर स्थगन, जिसमें एक निश्चित समय अवधि के बाद में रीअसेंबली होती है। तीसरा है प्रोरोगेशन, जो एक क्या करता है, एक बैठक के साथ साथ एक पूरी सिटिंग को भी क्या कर देता है, आ, माफ कीजिए, एक पूरे सेशन को भी खत्म कर देता है। और फाइनली हमारे पास चौथा होता है विघटन या फिर डिसोल्यूशन। ये चार तरीकों से हम किसी भी संसद की बैठक को समाप्त कर सकते हैं। पहले दोनों से एडजॉर्नमेंट से और एडजॉर्नमेंट साइन डाइन से हम केवल उस बैठक को समाप्त करते हैं, हम सत्र को समाप्त नहीं करते हैं। जबकि जो प्रोरोगेशन होता है या फिर आपका सत्रावसान होता है, इससे हम उस बैठक के साथ साथ उस बैठक, वो जो बैठक जिस सत्र में चल रहा है उस सत्र का भी हम क्या कर देते हैं, टर्मिनेट कर देते हैं, है ना। और फाइनली होता है डिसोल्यूशन। विघटन से मौजूदा सदन का कार्यकाल समाप्त हो जाता है और आम चुनाव होने के बाद एक नया सदन गठित किया जाता है। यानी कि जो लोकसभा होती है, ये एकमात्र ऐसा आपका तरीका है जिससे केवल लोकसभा को ही क्या किया जा सकता है, विघटित किया जा सकता है। क्योंकि आप सभी को मालूम है राज्यसभा क्या है, एक परमानेंट हाउस है, परमानेंट हाउस है, कैसा है, स्थायी सदन है, मतलब ये कभी भी विघटित नहीं किया जाता है। इसलिए आप लोगों को ये ध्यान रखना है, जो डिसोल्यूशन है ये केवल और केवल किसमें होता है, आपका लोकसभा में ही डिसॉल्व होता है। क्योंकि इसमें जो लोग हैं, लोकसभा के जो सदस्य होते हैं वो हमारे द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित करके हमारा प्रतिनिधित्व करते हैं लोकसभा में। इनका जो कार्यकाल होता है ये 5 साल का होता है, यदि लोकसभा उससे पहले विघटित ना कर दी जाए तब तक, है ना।
हर पाँच साल के बाद में ये जो लोकसभा है इसको पूरी तरह से क्या कर दिया जाता है, भंग कर दिया जाता है, यानी कि विघटित कर दिया जाता है। और उसके बाद में फिर से एक आम चुनाव होते हैं और आम चुनाव के बाद में नया क्या बनता है, लोकसभा बनता है। लेकिन जबकि राज्यसभा में ऐसा कुछ नहीं है, राज्यसभा एक कंटिन्यूइंग चेंबर है, वो परमानेंट हाउस है, वो कभी भी विघटित नहीं करती, यानी कि राज्यसभा कभी भी पूर्णतः खाली नहीं हो सकता। इसलिए जो हमारा चौथा तरीका है उसका नाम है विघटन, और ये केवल और केवल किसमें होता है, लोकसभा में होता है। तो हमने चार चीजें पढ़ी हैं अगर किसी बैठक को बंद करना है संसद के, तो पहला है एडजॉर्नमेंट साइन डाइन, दूसरा है एडजॉर्नमेंट, तीसरा है आपके पास में प्रोरोगेशन, और चौथा है आपके पास में डिसोल्यूशन, सत्रावसान और विघटन। ये जो दोनों ताकतें हैं ये हैं किसके पास में, राष्ट्रपति के पास। और ये जो दोनों ताकतें हैं ये हैं आपका किसके पास में, प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास, यानी कि पीठासीन अधिकारी। ठीक है, चलिए अगला हमारा जो टॉपिक है, अच्छा इसके साथ ही जैसा हमने पता, हम, हमने अभी डिस्कस किया है कि राज्यसभा के चेयरमैन और राज्यसभा के जो सदस्य हैं उनके बीच में एक वर्बल स्पैट चल रहा है। उसके कारण अब इन्होंने जो आपके विपक्षी दल हैं उन्होंने ये निर्णय लिया है कि हम राज्यसभा के जो चेयरमैन हैं या पीठासीन अधिकारी हैं उनको उनके आ, पद से हटाने की क्या करेंगे, प्रक्रिया का एक पालन करेंगे। अब ये प्रक्रिया किस तरीके से हो सकती है इसको हम थोड़ा सा समझते हैं। राज्यसभा के जो सभापति हैं, जो भारत के उपराष्ट्रपति भी हैं, आप सभी को पता होगा, जो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा हैं वो वाइस प्रेसिडेंट की एक क्या है, एक्स ऑफिशियो है, एक्स ऑफिशियो पोस्ट है, यानी कि जो भी व्यक्ति वाइस प्रेसिडेंट बनेगा वो राज्यसभा का ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा, चेयरमैन बन जाएगा या फिर सभापति बन जाएगा। तो जो उपराष्ट्रपति हैं उनको उनके पद से तभी हटाया जा सकता है, किनको, राज्यसभा के सभापति को उनके पद से तभी हटाया जा सकता है जब उन्हें उपराष्ट्रपति के पद से हटाया जाए, उपराष्ट्रपति के पद से हटाया जाए। हटाने की जो प्रक्रिया है संविधान के अनुच्छेद 67 क्लॉज बी में दी हुई है।
है ना। तो क्योंकि हमारे क्या है, वाइस प्रेसिडेंट जो है वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के, पदेन क्या होते हैं, सभापति होते हैं। इसलिए अगर हमको राज्यसभा के चेयरमैन को हटाना है तो हमें किस, कैसे वो हटेंगे, जब वो उपराष्ट्रपति के पद से ही हट जाएँगे तब वो हट पाएँगे कहां से, राज्यसभा के सभापति से। अब अगर उनको उपराष्ट्रपति के पद से हटाना है तो उसकी प्रक्रिया कहां पर दी हुई है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सड़सठ क्लॉज बी में, है ना, यानी कि 67 क्लॉज बी में। क्या है ये देखते हैं। A resolution to remove the vice president can only be introduced in the Rajya Sabha, not the Lok Sabha. उपराष्ट्रपति को हटाने का जो प्रस्ताव है ये केवल और केवल राज्यसभा में आ सकता है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत कम ऐसे इंसिडेंसेस हैं या ऐसे बहुत कम हमारे पास में आ, चीजें हैं जिसमें राज्यसभा की ताकतें लोकसभा से ज्यादा हैं। उनमें से एक है क्या, उपराष्ट्रपति को हटाना। तो उपराष्ट्रपति को हटाने का जो प्रस्ताव होगा वो केवल और केवल कहां लाया जा सकता है, राज्यसभा में पेश किया जा सकता है। प्रस्ताव को चौदह दिन के नोटिस के बाद पेश किया जाना है। मतलब सबसे पहले क्या होगा, एक नोटिस बना करके ये उपराष्ट्रपति के पास में भेजेंगे, यानी कि राज्यसभा के जो सदस्य होंगे वो एक नोटिस भेजेंगे किसको, उपराष्ट्रपति को चौदह दिन के लिए, और बोलेंगे कि हम चौदह दिन का आपको समय बता रहे हैं, चौदह दिन के बाद में हम लोग क्या करेंगे, आपके लिए एक प्रस्ताव लेकर के आएंगे आपको हटाने का। इसके बाद में तो सबसे पहला क्या हो गया, सबसे पहली चीज राज्यसभा में ही केवल ये प्रस्ताव लाया जा सकेगा, लेकिन प्रस्ताव से पहले एक नोटिस जाएगा किसको, उपराष्ट्रपति को, और वो भी कितने दिन पहले, चौदह दिन पहले। चौदह दिन बीतने के बाद में ही ये क्या लाया जा सकेगा, प्रस्ताव लाया जा सकेगा। प्रस्ताव को राज्यसभा में प्रभावी बहुमत से पारित किया जाना चाहिए, जो कि रिक्त सीटों को छोड़कर उस समय राज्यसभा के सदस्यों का बहुमत होगा, यानी कि देन मेजॉरिटी, देन मेजॉरिटी या फिर इफेक्टिव मेजॉरिटी, है ना। इस तो ये जो हमारे उपराष्ट्रपति होंगे इनको किस मेजॉरिटी से आपका राज्यसभा से पारित कराना पड़ेगा हटाने के लिए, ये है आपका इफेक्टिव मेजॉरिटी या फिर देन मेजॉरिटी। अब ये देन मेजॉरिटी इफेक्टिव मेजॉरिटी क्या होती है, जो टोटल सदस्यता होगी हमारी राज्यसभा की, टोटल मेंबरशिप या फिर टोटल स्ट्रेंथ बोल देते हैं, टोटल स्ट्रेंथ।
मतलब कुल मिलाकर के कितने हमारे टोटल होने चाहिए आपके राज्यसभा के सदस्य, ये होने चाहिए 245 मान लेते हैं, है ना, 245 अगर होने चाहिए टोटल। लेकिन यहाँ पर वैकेंसीज हैं कुछ, मतलब कुछ रिक्तियाँ हैं, जैसे कि मान लेते हैं 45 यहाँ पर रिक्तियाँ हैं, है ना, जस्ट इन केस। तो इन दोनों को, इन वैकेंसीज को स्ट्रेंथ से माइनस करने के बाद में इसका जो मेजॉरिटी निकलेगा वो होगा इफेक्टिव मेजॉरिटी। यानी कि अगर टोटल स्ट्रेंथ पचास, अ, दो सौ पैंतालीस की है और वैकेंसीज 45 हैं, तो हमारे पास में कुल मिलाकर के वर्तमान सदस्य कितने हो गए हैं, टोटल 200 वर्तमान सदस्य हैं। तो इनका 50% से एक ज्यादा, यानी कि 101 सदस्य जब इसको पारित करवा देंगे, है ना, 101 सदस्य जब इस प्रस्ताव को पारित कर देंगे कि हाँ भाई हमको क्या करना है, उपराष्ट्रपति को हटाना है, तब की स्थिति में ये राज्यसभा से पारित हो जाएगा, है ना। इसके बाद में जो प्रस्ताव है वो लोकसभा द्वारा साधारण बहुमत से अनुमोदित किया जाना है। साधारण बहुमत मतलब जितने उस दिन उपस्थित होंगे उतनों से लेकर के क्या उनका मेजॉरिटी 50% से ज्यादा, लेकिन यहाँ पर कोरम का ध्यान रखा जाएगा, हालाँकि वो महत्वपूर्ण नहीं है हमारे लिए। ये जो प्रक्रिया है उपराष्ट्रपति या फिर राज्यसभा के सभापति को हटाने का, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। सबसे पहली बात, इसे केवल जो प्रस्ताव है वो शुरुआत कहाँ होगी, वो केवल केवल राज्यसभा में ही उस प्रस्ताव को लाया जा सकता है, लोकसभा में ये प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। प्रस्ताव कैसे लेकर के आएँगे प्रस्ताव को, पहले 14 दिन का नोटिस देंगे किसको, उपराष्ट्रपति को। उस नोटिस के पीरियड के खत्म होने के बाद 14 दिन के बाद उसको क्या किया जाएगा, आपके उपराष्ट्रपति को उसका एक प्रस्ताव लाया जाएगा कि उनको हटाया जाए। फिर वो जो राज्यसभा होगी वहाँ पर इफेक्टिव मेजॉरिटी या फिर देन मेजॉरिटी, प्रभावी बहुमत से इसे पारित कराया जाएगा। और प्रभावी बहुमत क्या है आपका, कुल मिलाकर के जो टोटल स्ट्रेंथ है उसमें से टोटल वैकेंसीज यानी कि जो वर्तमान सदस्यों की संख्या होगी उसका मेजॉरिटी होना चाहिए, तब वो राज्यसभा से क्या होगा, पारित होगा। राज्यसभा से पारित होने के बाद में वो जाएगा कहाँ पर, लोकसभा में। और लोकसभा में सामान्य बहुमत यानी कि उपस्थित और मतदान करने वालों का बहुमत, the majority of present and voting से वो पारित हो जाने पर जिस दिन लोकसभा से पारित होता है उस दिन से ही क्या उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाया माना जाता है। आज तक हमारे देश में ऐसी स्थिति कभी भी निर्मित नहीं हुई है कि उपराष्ट्रपति को उनके पद से हटाया जाए या फिर उनके लिए कभी प्रस्ताव भी लाया जाए। पहली बार ऐसा होने वाला है, हो सकता है, संभावनाएँ हैं। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है।
माफ कीजिएगा, अगला जो इस हफ्ते हमारे लिए महत्वपूर्ण रहा है ये है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया प्रेजेंट्स राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार 2024। In the first edition of Rashtriya Vigyan Puraskar, 33 awards were president, presented to distinguished scientists in four categories. Vigyan Ratna, Vigyan Shri, Vigyan Yuva and Vigyan team. ये चार बहुत ज्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण है। जो राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार है इनका पहला संस्करण हाल ही में चालू किया गया था। इसमें कुल मिलाकर के 33 जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अपने उत्कृष्ट कार्य किए हैं उनको चार अलग-अलग कैटेगरीज में क्या दिया गया है, अवार्ड दिया गया है। एक है विज्ञान रत्न, दूसरा है विज्ञान श्री, तीसरा है विज्ञान युवा और चौथा है विज्ञान टीम। इन चार कैटेगरीज में क्या दिया गया है, राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। The Vigyan Ratna Award given to scientists who have made lifetime contributions in any field of science and technology was presented to Professor Govindarajan Padmanabhan. Very, very, very important. बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। जो विज्ञान रत्न अवार्ड है इसको आप भारत रत्न के समतुल्य मान सकते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में। तो जो विज्ञान रत्न पुरस्कार है ये दिया गया है गोविंद राजन पद्मनाभम को, जो एक क्या है, molecular biology and biotechnology research के पायनियर हैं। मतलब इन्होंने जो मलेरियल पैरासाइट होता है, है ना, प्रोटोजोआ, उस पर क्या किया है, बहुत ज्यादा रिसर्च की है और इन्होंने बहुत उम्दा कार्य किया है उस मलेरियल पैरासाइट से निपटने के लिए। इसलिए इन्हें भारत का पहला राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार दिया गया है। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद में दूसरा जो है ये है विज्ञान श्री की कैटेगरी, और इसमें किन्हें दिया जाता है, scientist who have made distinguished contribution to science and technology were presented to 13 scientist. कुल मिलाकर के 13 साइंटिस्ट को क्या किया गया है, दिया गया है for path breaking research in their respective domains, है ना। तो जो विज्ञान रत्न है ये क्यों दिया जाता है, डिस्टिंग्विश्ड साइंटिस्ट, डिस्टिंग्विश्ड सर्विसेज या फिर life time contribution in any field of science and technology, life time contribution. जबकि जो विज्ञान श्री है ये क्यों दिया जाता है, path breaking research in their respective domains, है ना।
किसी भी क्षेत्र में आजीवन योगदान देने वाले वैज्ञानिकों को विज्ञान और प्रौद्योगिकी को क्या दिया जाएगा? विज्ञान रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इस साल किसको किया गया है? गोविंद राज पद्मनाभम को, जिन्होंने मलेरियल पैरासाइट के लिए अपना पूरा जीवन क्या कर दिया है, न्योछावर कर दिया। इसके बाद में विज्ञान और प्रौद्योगिकी में विशिष्ट योगदान के लिए, है ना, जो पुरस्कार दिया जाता है वो दिया जाता है विज्ञान श्री। इस साल कुल मिलाकर के कितने लोगों को दिया गया है? तेरह वैज्ञानिकों को दिया गया है। इसके बाद में हमारे पास में विज्ञान युवा अवार्ड है, given to recognize the scientists who have exceptionally contributed to any field of science and technology, was given to 18 scientists. याद रखिएगा, विज्ञान श्री तेरह लोगों को दिया गया है, विज्ञान युवा जो है ये 18 साइंटिस्ट को दिया गया है। और वहीं पर हमारे लिए ये जो 18 साइंटिस्ट हैं, for their contribution in the area spanning from study on warming of Indian Ocean and its consequences to the development of indigenous 5G base station and communication and precision test of quantum mechanics। मतलब बहुत ही वाइड स्पेक्ट्रम ऑफ क्या है, स्टडीज है, जिसके जिनमें कंट्रीब्यूशन, एक्सेप्शनल कंट्रीब्यूशन देने के लिए 18 लोगों को क्या दिया गया है, विज्ञान युवा से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके बाद में हमारे पास जो चौथे कैटेगरी है ये है विज्ञान टीम अवार्ड। ये तीन से ज्यादा लोगों की या फिर तीन से ज्यादा साइंटिस्ट्स की टीम को दिया जाता है जो क्या करते हैं, अपना एक बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस दिखाते हैं किसमें, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, जो नेशन के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए महत्वपूर्ण होता है। और ये इस बार दिया गया है किसको, चंद्रयान तीन को, for successful landing of Chandrayaan three lander near the south pole of moon, south pole of moon. चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव में लैंड करने के कारण चंद्रयान थ्री की जो टीम है उसको दिया गया है क्या, विज्ञान टीम का अवार्ड। तो कुल मिलाकर के जो राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार हैं इसमें चार कैटेगरीज हैं। सबसे पहला है विज्ञान रत्न अवार्ड जो दिया गया है किन्हें, प्रोफेसर गोविंद राजन पद्मनाभम को, केवल एक व्यक्ति को। दूसरा है हमारे पास में विज्ञान श्री जो दिया गया है कुल मिलाकर के कितनों को, तेरह साइंटिस्ट्स को दिया गया है। इसके बाद में हमारे पास में तीसरा है विज्ञान क्या, युवा, और विज्ञान युवा की कैटेगरी में हमें कितने साइंटिस्ट्स को दिया है, अट्ठारह साइंटिस्ट को यह पुरस्कार दिया गया है। और फाइनली जो विज्ञान टीम नामक कैटेगरी है इसमें हमारे तीन से ज्यादा साइंटिस्ट के दल को ये अवार्ड देने का निर्धारित किया गया है, जो इस बार कितने किसको दिया गया है, चंद्रयान थ्री के टीम को दिया गया है। ठीक है, अगला देखिए, अगला हमारे पास में है बिम्स्टेक बिजनेस समिट।
Ministry of External Affairs of Government of India in association with Confederation of Indian Industries will host the first BIMSTEC Business Summit in New Delhi in 6th to 8th August 2024। यानी कि 6 से 8 अगस्त 2024 को भारत में नई दिल्ली में जो बीमस्टेक है, बीमस्टेक है ना, इसका पहला बिजनेस समिट आयोजित किया गया है। तो आप लोगों को यह ध्यान रखना है, आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो बिमस्टेक है, है ना, इसका फुल फॉर्म क्या है? Bay of Bengal Initiative of Multi Sectoral Technical and Economical Cooperation, ये है BIMSTEC, Bay of Bengal Initiative of Multi Sectoral Multi Sectoral Technical and Economical Cooperation. ये बंगाल की खाड़ी एवं आस उसके आसपास में रहने वाले जो देश हैं उनका एक क्या है, एक ग्रुप है, जिसका पहला बिजनेस समिट, पहला व्यापारिक समिट जो है इसे आयोजित कराया गया है कहां पर? नई दिल्ली में 6 से लेकर के 8 अगस्त तक। ये आप लोगों को इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। बीमस्टेक समिट के पहले संस्करण का, बीमस्टेक के बिजनेस समिट का पहला संस्करण का उद्देश्य बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी के पहल के सदस्य देशों के बीच में मजबूत व्यापार और निवेश संबंधों के माध्यम से अधिक क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ावा देना। तो ये ऑब्जेक्टिव है, अगर रट सकते हैं तो रट लीजिएगा। बाकी current affairs वनडे के हिसाब से हमारे लिए महत्वपूर्ण क्या है, बीमस्टेक का जो पहला बिजनेस समिट था वो कहाँ ऑर्गेनाइज कराया गया था? न्यू दिल्ली इंडिया में कराया गया था। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, जो बीमस्टेक के नेशंस हैं उनके बीच में मजबूत व्यापारिक और निवेश संबंधों के माध्यम से अधिक क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ावा देना। जो बीमस्टेक है इसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative of Multi Sectoral Technical and Economical Cooperation. Founded on June 6, 1997 with signing of Bangkok Declaration. BIMSTEC is an international organization consisting of 7 nations connecting South and Southeast Asia. India, Bhutan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Myanmar and Thailand. एक एक बातें आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। जो बीमस्टेक है उसका full form Bay of Bengal Initiative of Multi Sectoral Technical and Educational, माफ कीजिएगा, इकोनॉमिकल कोऑपरेशन। 6 जून उन्नीस सौ संतानवे को बैंकॉक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर के साथ में स्थापित हुआ था। बीमस्टेक क्या है? बीमस्टेक है एक अंतरराष्ट्रीय संगठन जो दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया को जोड़ने वाले 7 देशों से मिलकर बना है। भारत, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं। कुछ महत्वपूर्ण हमारे पास में व्यक्ति हैं जो हमारे लिए इस हफ्ते महत्वपूर्ण रहे हैं। सबसे पहले है श्रेयस रॉयल। श्रेयस रॉयल ब्रिटिश भारतीय शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। Shreyas Royal has become a British Indian chess grand master at 15 years and 7 months old. He became England's youngest grandmaster after winning the British Chess Championship, breaking David Howell's previous record of 16 year and 1 month. यानी कि ये जो श्रेयस रॉयल हैं एक भारतीय मूल के ब्रिटिश क्या हैं, बालक हैं जो हाल ही में ग्रैंड मास्टर बने हैं और इन्होंने ब्रिटेन का सबसे कम उम्र का ग्रैंड मास्टर बनने का जो रिकॉर्ड था डेविड हॉवेल का, उसे तोड़ दिया है और ये 15 साल 7 महीने की उम्र में ब्रिटेन के सबसे यंगेस्ट, सबसे कम उम्र के क्या बन गए हैं, चेस ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। अगला हमारे लिए जो टॉपिक है हमारा ये है प्लेसेस इन न्यूज या फिर स्थान समाचार में या फिर चर्चित स्थल है, और ये है हमारे लिए गवर्नमेंट ऑफ आंध्र प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश सरकार में कौशल जनगणना आयोजित करी जाएगी। यानी कि आंध्र प्रदेश की जो सरकार है इसने बोला है कि जातीय जनगणना बहुत हो गई, अब हम करेंगे क्या, कौशल जनगणना यानी कि स्किल सेंसस करेंगे और लोगों को उनके स्किल के अकॉर्डिंग एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा, ताकि ये जो ओवरऑल अनएम्प्लॉयमेंट का एक पूरा सिनेरियो हमारे भारत को परेशान कर रहा है वैसा हमारे राज्य में ना हो। तो आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट ने क्या किया है, it is the first time in India, Bharat में ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है। आंध्र प्रदेश की सरकार ऐसा पहली बार करने वाली है कि एक क्या करने वाली है, स्किल सेंसस, कौशल जनगणना आयोजित करने वाली है। चलिए आगे चलते हैं। अगला है हमारे लिए महत्वपूर्ण दिवस, रिपोर्ट्स, सम्मान या फिर पुरस्कार। तो केवल एक हमारे लिए महत्वपूर्ण है और ये है आपका राष्ट्रीय हथकरघा दिवस। हथकरघा श्रमिकों के योगदान को मान्यता देने और भारत के सामाजिक आर्थिक विकास में हथकरघा उद्योग की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 7 अगस्त को मनाया जाता है। यह दिन 1905 के स्वदेशी आंदोलन की वर्षगांठ का प्रतीक भी है। 1905 में जो बंगाल का विभाजन कर दिया गया था, उसके बाद में हमारा जो देशव्यापी आपका क्या था, स्वदेशी आंदोलन था, यानी कि स्वदेशी अपनाइए और विदेशी का नकारिए, ये 7 अगस्त 1905 से ही शुरू हुआ था और इसी के बाद से ही हमारा इसके बाद से तो नहीं, लेकिन इसका आपका कमेमोरेट होता है किस दिन, 7 अगस्त को। ये उसकी क्या पड़ती है, आपका वर्षगांठ भी पड़ता है। लेकिन ये मनाया कब से जा रहा है? वर्ष 2015 में, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा चेन्नई में पहली बार इसे मनाया गया, उसके बाद से ये कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, 7 अगस्त को प्रतिवर्ष मनाया जा रहा है। 7 अगस्त, सेवेंथ ऑफ अगस्त को हर साल क्या मनाया जाता है, नेशनल हैंडलूम्स डे मनाया जाता है, to recognize the contribution of handloom workers and raise awareness for handloom industries in the role, uh, industries role in India socio-economic development. तो अगस्त महीने के दूसरे हफ्ते में हमारे लिए राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जो समसामयिकी रही है वो हमारे एग्जाम उपयोगी जो रही उसको आज हमने डील किया है। कल हम इसके ऊपर बेस करके बहुविकल्पीय प्रश्नों को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।